हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9 Science का Chapter 2, जिसका नाम है Work and Energy. हम लोगों ने इसका Lecture 1 ऑलरेडी कर दिया है, आज हम करेंगे इसका Lecture 2। डायरेक्टली Lecture 2 देखेंगे तो डिफिकल्ट लगेगा, इसलिए यहाँ पे आई के बाजू में जो लिस्ट आएगा वो प्लेलिस्ट पे जाके क्लिक कर लीजिए और इसका Lecture 1 वहाँ पे आपको मिल जाएगा, देख लीजिए ताकि आपको Lecture 2 ईजी लगे। चलो शुरू करते हैं Lecture 2 में एनर्जी से। मैंने आपको Work के बारे में Lecture 1 में सब कुछ समझा दिया, अब यहाँ पे इधर से शुरू होगा Energy. Why does it happen? यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं और पूछ रहे हैं कि ऐसा क्यों होता है। If a pot having a plant is kept in the dark, the plant languishes. Languishes मतलब उसकी मरने जैसी हालत हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? Because उसको डार्क में सनलाइट नहीं मिलती। अगर उसको सनलाइट नहीं मिलेगी तो वो एनर्जी नहीं बना पाएगा, ठीक है, और एनर्जी नहीं होगी तो प्लांट मरने जैसी हालत में आ जाएगा, लैंग्विश हो जाएगा। On increasing the volume of a music system और TV beyond the limit, the vessels in the house start vibrating. सिर्फ वेसल्स नहीं, मम्मी पापा भी वाइब्रेट होने लग जाते हैं और वो वाइब्रेशन आपके गाल पर भी आ सकता है। क्या ये क्यों होता है? आप म्यूजिक सिस्टम या टीवी का वॉल्यूम जब बढ़ाते हैं तो जो स्पीकर या वूफर होता है वो बाहर साउंड एनर्जी एमिट करता है, राइट? और वो एनर्जी से जो फ्लोर होता है या फर्नीचर होता है वो वाइब्रेट करने लगता है। आपने कहीं, अ, बड़े शोज में गए होंगे या कहीं डीजे के यहाँ पे गए होंगे, वहां पे भी आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े स्पीकर्स होते हैं, उसके बाजू में आप खड़े होंगे तो आपको एयर फील होती है या वाइब्रेशन फील होता है। Collecting sunlight on a paper with the help of a convex lens burns the paper. ये तो एकदम एग्जाम्पल हमने काफी बार देखा हुआ है, जब फोर्थ स्टैंडर्ड में या फिफ्थ स्टैंडर्ड में मैग्नीफाइंग ग्लास लेके या कोई कांच लेके, मिरर लेके एक पॉइंट पे फोकस करने बोलते थे तो वो पॉइंट पे आग लग जाती थी। करके ट्राई मत करना, बट ये होता है। मैग्नीफायर रखा है पेपर के ऊपर, फोकस किया एक पॉइंट पे तो वहां पे पेपर पे आग लग जाती है, because magnifier में कॉन्वेक्स लेंस यूज होता है ना। तो यहाँ पे क्या किया, सन की एनर्जी एक पॉइंट पर फोकस करी कॉन्वेक्स लेंस यूज करके, तो वहां पे फायर आ गई, ठीक है। तो हमने देखा capacity of a body to perform work is called its energy. The units of work and energy are the same. दोनों के यूनिट्स एग्जैक्टली सेम होते हैं, because Work करने के लिए आप क्या यूज करते हो, एनर्जी यूज करते हो। जब आप कोई ऑब्जेक्ट पे Work करते हो तो उसके अंदर एनर्जी स्टोर हो जाती है। तो Work और एनर्जी एक दूसरे से पूरे टाइम कन्वर्ट होते रहते हैं, ठीक है, ये एकदम इंटर रिलेटेड है, तो इनके यूनिट्स भी सेम है। क्या यूनिट्स है? एसआई सिस्टम में जूल और सीजीएस सिस्टम में अर्ग। दोनों का मैंने आपको कन्वर्जन भी बताया हुआ था पहले। You've learned that energy exists in various forms like mechanical, heat, light, sound, electromagnetic, chemical, nuclear and solar. ये हमने सेवेंथ एट्थ में पढ़ा था ना कि अलग-अलग फॉर्म में एनर्जी होती है, जरूरी नहीं कि एक ही फॉर्म में हो। मैंने आपको स्पीकर के बारे में बताया कि स्पीकर जोर से बजते हैं तब साउंड एनर्जी होती है, सन में से लाइट एनर्जी या हीट एनर्जी आती है, मैकेनिकल एनर्जी हम लोग कार्स वगैरह में देखते हैं, केमिकल एनर्जी जो डीजल पेट्रोल होता है वो केमिकल एनर्जी स्टोर करता है अंदर, ठीक है, रिएक्शन होके फिर वो एनर्जी कन्वर्ट करता है, फिर गाड़ी आगे चलती है। न्यूक्लियर एनर्जी, ये इससे हम लोग पावर भी जनरेट करते हैं और इससे बॉम्ब ब्लास्ट भी होते हैं। हिरोशिमा नागासाकी आपने नाम सुना होगा।
सोलर, सोलर एनर्जी हम सन से एनर्जी लेते हैं और उसको कन्वर्ट करते हैं नॉर्मल जो हमको एनर्जी चाहिए होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी वगैरह, उसमें। आपने सोलर फार्म सुना होगा या रूफटॉप सोलर देखा होगा, solar water heater, solar cooker देखा होगा। वो क्या करता है, सन से एनर्जी लेता है और जो फॉर्म में हमको चाहिए वो फॉर्म में कन्वर्ट करके देता है। In this chapter we are going to study two forms of mechanical energy, namely potential energy and kinetic energy. दोनों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये दोनों बेसिक फॉर्म्स ऑफ एनर्जी है, यहीं से बाकी सारी एनर्जीज हमको पता चलती है। तो काइनेटिक एनर्जी क्या है, what will happen in the following cases. ये सब पढ़ने के पहले मैं आपको बता देता हूं कि काइनेटिक और पोटेंशियल होता क्या है। काइनेटिक पोटेंशियल हमने दोनों एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है। काइनेटिक मतलब ऐसा समझ लो मोशन, जो मोशन से रिलेटेड एनर्जी होती है ना उसको काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं। ओके, और पोटेंशियल में वर्ड देखो क्या आता है, पो, पोजीशन, ठीक है, जो पोजीशन के हिसाब से एनर्जी होती है ना उसको बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। क्या जरूरी है एक टाइम पे एक ऑब्जेक्ट में सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी होगी या सिर्फ काइनेटिक एनर्जी होगी? नहीं, उसके पास एक टाइम पे दोनों एनर्जी हो सकती है, लेकिन जो मोशन के कारण होगी वो एनर्जी को हम बोलेंगे काइनेटिक एनर्जी, और जो पोजीशन पोटेंशियल एनर्जी है वो पोजीशन के कारण होगी उसको बोलेंगे। ओके, चलो अब देखते हैं काइनेटिक एनर्जी का इन्होंने टेक्स्ट बुक में क्या दिया है। What will happen in the following cases? A fast cricket ball strikes the stumps. तेजी से एक बॉल आता है, बुमराह ने बॉल डाला और वो स्टंप को उखाड़ देता है या स्टंप को लगता है। The striker hits a coin on the carrom board. ये तो आपने कैरम बोर्ड पे देखा ही होगा। One marble strikes another in a game of marbles. गोटी बोलते हैं ना जिसको, उसमें एक मार्बल दूसरे मार्बल को स्ट्राइक करता है तो क्या होता है, दूसरा मार्बल भी मूव करने लगता है। जब स्ट्राइकर कॉइन को हिट करता है तो कॉइन बेचारा स्टेशनरी पड़ा था, लेकिन जैसे उसको स्ट्राइकर हिट करता है कॉइन भी मूव करने लगता है कैरम बोर्ड के ऊपर। From the above examples we understand when a moving object strikes a stationary object, मतलब एक सीधा साधा बेचारा चुपचाप पड़ा हुआ ऑब्जेक्ट है, स्टेशनरी, हिल नहीं रहा, द स्टेशनरी ऑब्जेक्ट मूव्स, क्योंकि मूविंग ऑब्जेक्ट ने क्या किया, उसको धक्का मारा, स्ट्राइक किया उस पर। Thus the moving object has some energy, part or all of which it shares with the stationary object. मतलब यहाँ पे अगर कॉइन पड़ा है और स्ट्राइकर जोर से इस पे आके हिट करता है तो क्या होगा, स्ट्राइकर में एनर्जी होगी, स्ट्राइकर इसको जैसे ही धक्का इस पे स्ट्राइक करेगा इसकी थोड़ी एनर्जी इसमें ट्रांसफर हो जाएगी, है ना, तो उससे वो कॉइन मूव होने लगेगा। स्ट्राइकर भी अभी रुकता नहीं है क्योंकि पूरी एनर्जी नहीं देता इस केस में, स्ट्राइकर भी थोड़ा आगे यहाँ वहां मूव करता है, है ना, ऐसे ही होता है। तो thereby setting it in motion. The energy which an object has because of its motion is called its kinetic energy. Kinetic का मीनिंग आप डिक्शनरी में सर्च करेंगे ना तो काइनेटिक का मीनिंग ही मोशन होता है, जो भी मोशन से रिलेटेड चीज होती है उसको काइनेटिक बोलते हैं।
The work done by a force to displace a stationary object through a distance S is the kinetic energy gained by the object. सुन के थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन कैरम वाले एग्जाम्पल देख लो। जो कॉइन है, ठीक है, व्हाइट या ब्लैक जो भी कॉइन है, उस पर स्ट्राइकर, कैरम बोर्ड वाला जब स्ट्राइकर इस पे जोर से मारा, तब ये स्ट्राइकर में एनर्जी कहाँ से आई? स्ट्राइकर के अंदर कोई पेट्रोल डीजल डाल रखा है आपने, कुछ मोटर है क्या? नहीं, आपने आपकी उंगली से ताकत लगाई और वो उंगली जोर से आपने स्ट्राइकर पे मारी, ठीक है। तो आपने क्या किया, आप देखो बहुत ज्यादा कैरम खेल खेल के उंगली दुखने लग जाती है, थक जाते हो ना, बाद में आप उतने पावर से नहीं मार पाते। क्यों? क्योंकि बहुत ज्यादा एनर्जी यूज होती है उसमें। तो आपने आपकी एनर्जी स्ट्राइकर पे दी, तो स्ट्राइकर भी बेचारा स्टेशनरी बैठा था, शांत बैठा था, उसको आपने जोर से मारा तो वो आगे गया, ठीक है, उसमें काइनेटिक एनर्जी आई और वो काइनेटिक एनर्जी से उसमें मोशन आया। फिर वो मोशन उसने इसके ऊपर धक्का दे दिया, तो इसकी कुछ एनर्जी इसमें भी चली गई और उसके बाद भी स्ट्राइकर थोड़ा आगे गया। तो ये जो स्ट्राइकर है इसमें ये काइनेटिक एनर्जी आई कहां से? पहले तो नहीं थी ना, अगर पहले होती तो वैसे ही खाली तो बैठा नहीं होता, कुछ तो करता होता, बिकॉज काइनेटिक एनर्जी मतलब मोशन होना चाहिए। पर स्ट्राइकर तो पहले शांति से बैठा था, आपने उंगली मारी, आपने उंगली की, तब जाके वो स्ट्राइकर मूव हुआ, करेक्ट। तो ये क्या हुआ यहाँ पे, आपने जो इधर मेहनत करी ना, एनर्जी लगाई, आपने कुछ काम किया उसके ऊपर, उसके कारण डिस्प्लेसमेंट हुआ ना, ये स्ट्राइकर थोड़ा आगे डिस्प्लेस हुआ। तो ये जो इस पे काम किया ना आपने, वो काम इसमें एनर्जी के फॉर्म में आ गया, इसीलिए वो जो वर्क था वही इसकी काइनेटिक एनर्जी बन गई और वो काइनेटिक एनर्जी के कारण ये मूव होने लगा। आपने वर्क किया ये आप मानते हो ना, क्योंकि ताकत लगती है कैरम खेलने में, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी आप थकेंगे नहीं, आप थकेंगे, आपकी फिंगर्स पेन होगी, एनर्जी भी ड्रेन होगी, 20-25 घंटे कंटिन्यूस खेलेंगे तो आप उसके बाद खेल भी नहीं पाएंगे क्योंकि आप में कोई एनर्जी नहीं बचेगी, ठीक है। तो आपने वर्क किया इसके ऊपर और वो वर्क इसमें काइनेटिक एनर्जी बन गया, इसके कारण ये मूव करने लगा। तो work done on the object is nothing but kinetic energy. तो अगर काइनेटिक एनर्जी को के ई लिखें, क्योंकि हमको तो शॉर्ट फॉर्म लिखने मिल रहा है तो मजा आएगा, and work done on the object क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, तो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट आ गया समझ में। तो ये है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला, लेकिन ये फॉर्मूला हम ज्यादा यूज नहीं करेंगे, ये फॉर्मूला यूज करके काइनेटिक एनर्जी का एक नया फॉर्मूला निकालेंगे, ठीक है। क्योंकि काइनेटिक एनर्जी में क्या होता है, मोशन होता है, ठीक है। देखो यहाँ पे मोशन, और मोशन होगा तो क्या होगा, वेलोसिटी होगी, वो कोई स्पीड पे ट्रैवल कर रहा होगा। तो हम लोग काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला निकालेंगे ना, वेलोसिटी के फॉर्म में निकालेंगे। बहुत ही ईजी है, समझ में आ जाएगा आपको। ये वाला पार्ट समझ गया, काइनेटिक एनर्जी अच्छे से समझा। चलो आगे बढ़ते हैं।
अभी इसमें एक्सप्रेशन फॉर काइनेटिक एनर्जी के लिए एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। ये एग्जाम्पल मैं आपको पूरा स्क्रैच से लिख के बताता हूँ कि ये एक्सप्रेशन हम कैसे निकालते हैं। ये वाला जो है ना K E equal to half M V square, ये कैसे आता है वो हम देखते हैं। टेक्स्ट बुक में सेम चीज दी हुई है। एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास एम है, अभी ये चुपचाप पड़ा है, ठीक है, हिल नहीं रहा, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या हो जाएगी? इसकी इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी जीरो मीटर्स पर सेकेंड। अभी इसके ऊपर एक फोर्स लगाते हैं, ठीक है, ये फोर्स जब इस पे लगेगा, कितना लगा रहे हैं वो सब टेंशन मत लो अभी, ये फोर्स जब इस पे लगेगा तो ये ऑब्जेक्ट जो है वो आगे मूव करने लगेगा। अगर वो आगे मूव करेगा तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी u है, बाद में उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, v। फिर ये यहां पड़ा था, यहां से थोड़ा आगे तो जाएगा ना, तो लेट्स से उसका डिस्प्लेसमेंट है s, और हमने थोड़े टाइम के लिए फोर्स लगाया तो टाइम है t, और ये मास जो है वो आगे बढ़ रहा है तो उसमें एक एक्सेलरेशन भी होगा, बिकॉज पहले वेलोसिटी जीरो थी, अब वेलोसिटी बढ़ के कुछ तो हो गई है, तो एक्सेलरेशन भी होगा। क्या आ जाएगा एक्सेलरेशन, ए। टेंशन मतलब ये सारी क्वांटिटीज की कुछ वैल्यू है जिसकी वैल्यू से हमको कोई लेना देना नहीं है। अब इसके ऊपर ये फोर्स लगाया और ये डिस्प्लेसमेंट हुआ एस, ये सब सिंबल्स है ना, फॉर्मूला निकालने के लिए लगेंगे। इस पे फोर्स लगाया और डिस्प्लेसमेंट हुआ एस, मतलब कुछ तो काम हुआ ना, वर्क डन हुआ, because work done is force into displacement. तो मैं बोल सकता हूँ भाई पहला इक्वेशन लिख लेते हैं यहाँ पे, work done is force into displacement. But यहाँ पे आपको दिख रहा है कि कितने क्या हो रहा है, काइनेमेटिक्स मोशन हो रहा है। यहाँ पे हमने इक्वेशंस निकाले थे तीन उसके, v equal to u plus a t, s equal to u t plus half a t square and v square equal to u square plus two a s. इतनी मेहनत करी थी तो यूज तो करेंगे ना इक्वेशन, तो चलो वो इक्वेशन यूज करके देखते हैं। हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि पहले होता है v equal to u plus a t. अब u तो पता है कि जीरो है क्योंकि पहले ऑब्जेक्ट ऐसे ही पड़ा था, तो अगर यहाँ पे ऐसा लिख दूँ जीरो प्लस ए टी लिख सकता हूँ, तो चलो लिख दिया zero plus a t. Zero plus a t क्या होता है, ए टी, तो मुझे क्या मिल गया, v equal to a t value मिल गई। सेकेंड इक्वेशन था s equal to u t plus half a t square, correct. अभी अगर u जीरो है, t की वैल्यू कुछ भी हो, लेकिन अगर u जीरो है तो जीरो को जब t से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, तो क्या मिलेगा मुझे, equal to zero plus half a t square. A t सबकी कुछ वैल्यू है जिसकी वैल्यू से मुझे कोई लेना देना अभी नहीं है। जीरो में half a t square add करूंगा तो मुझे मिलेगा half a t square s. ये मुझे मिल गया सेकेंड इक्वेशन, है ना। अब देखो अगर मैं इसको वन दे देता हूं और इसको टू दे देता हूं, ठीक है, ये s के जगह पे मैं s का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर सकता हूं, डेफिनेटली कर सकता हूं। तो क्या आ जाएगा मुझे, इक्वल टू एफ इंटू ये s के जगह पे हम डाल देंगे half a t square. In fact मैं यहीं से ये कॉपी करता हूं और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूं।
ओके, तो ये आ गया हाफ ए टी स्क्वायर। एफ का वैल्यू क्या होता है? हमने न्यूटन्स लॉ में सीखा था कि F is nothing but mass into acceleration. तो ये मैं ऊपर लिख दूं क्या यहाँ पे कि F is nothing but mass into acceleration. तो ये एफ के जगह पे मैं मास इंटू एक्सेलरेशन लिख सकता हूँ, डेफिनेटली लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने मास इंटू एक्सेलरेशन। अब क्या करो, अब ये पूरे को मल्टीप्लाई करो। देखो यहाँ पे ये हाफ को आगे लिख लेते हैं, एम भी अकेला है तो आ जाएगा हाफ एम, फिर ये ए इंटू ए हो जाएगा ए स्क्वायर और साथ में था टी स्क्वायर, तो टी स्क्वायर ऐसे ही आएगा। इसको मैं और थोड़ा मॉडिफाई करके लिख सकता हूँ हाफ एम, ए और टी दोनों का स्क्वायर है तो दोनों को ब्रैकेट में लिखा और एक ऊपर स्क्वायर डाल दिया। क्यों किया ये? बिकॉज यहाँ पे देख लो भाई ए टी की वैल्यू क्या है, A T is nothing but V. तो ये ए टी के जगह पे मैं वी लिख सकता हूँ, डेफिनेटली लिख सकता हूँ। तो क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा हाफ एम, ए टी के जगह पे आ जाएगा वी, स्क्वायर है ना ऊपर, सिर्फ इसके जगह पे वी, स्क्वायर के जगह पे स्क्वायर। तो आपको आ गया work done equal to half M V square. But अब भी हमने बोला जस्ट थोड़ी देर पहले कि जो काइनेटिक एनर्जी है it is nothing but work done on the object. तो अगर वर्क डन ये है, डब्ल्यू मतलब वर्क डन ना, तो काइनेटिक एनर्जी की जगह पे वर्क डन का जो वैल्यू है वो लिख सकता हूँ। तो मैं लिख सकता हूँ कि E is equal to half M V square, खत्म। ये जो वर्क डन है इसकी वैल्यू थी हाफ एम वी स्क्वायर, तो वर्क डन मतलब डब्ल्यू, ठीक है। अगर चाहिए कंफ्यूजन है तो ये ऐसे लिख दो वर्क डन। तो वर्क डन का फॉर्मूला हमने अभी निकाला हाफ एम वी स्क्वायर, तो हमको मिल गया काइनेटिक एनर्जी का एक नया फॉर्मूला। अब ये नया फॉर्मूला क्यों अच्छा है पहले से? बिकॉज इसमें वेलोसिटी है। वेलोसिटी मतलब वो ऑब्जेक्ट मोशन में है। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट पहले बैठा था फिर उसकी स्पीड आ गई कोई, मतलब आपने कहीं पे भी एक गाड़ी देख ली, वो गाड़ी 50 मीटर्स पर सेकेंड पे जा रही है, तो आप सीधे ये फॉर्मूला लेके उसका काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हो। उसका मास पता होना चाहिए, तो गाड़ी के मैनुअल में लिखा होता है उसका मास, आप निकाल सकते हो, ठीक है, इंटरनेट पे भी मिल जाएगा। तो आप उसकी काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट कर सकते हो। आया समझ में? लाइफ में टाइम है तो रोड पे गाड़ी देखो, मैनुअल निकालो, उसकी स्पीड कैलकुलेट करो और काइनेटिक एनर्जी निकालो, है ना। टाइम है तो कुछ भी कर सकते हो। तो ऐसे हमने इसका डेरिवेशन किया। क्या क्या यूज किया? पहले ये दो काइनेमेटिक्स के इक्वेशन यूज किए, करेक्ट। फिर हमने force equal to mass into acceleration Newton's law use किया और फिर वर्क डन का फॉर्मूला यूज करके ये डेरिवेशन कर लिया। तो यहाँ पे टेक्स्ट बुक में देखो एक्सप्रेशन फॉर काइनेटिक एनर्जी में फिगर नहीं बनाया था, ये फिगर मैंने आपको बना के दिया यहाँ पे ताकि आपको ये समझने में आसानी हो।
तो यहाँ पे फोर्स लगा, एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m है, उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो मीटर पर सेकंड है, फोर्स टाइम t के लिए लगा, तो उतना फोर्स लगने के बाद उसकी वेलोसिटी, ये जो ब्लॉक है उसकी वेलोसिटी v हो गई, वो सपोज यहाँ पे मूव हो गया तो इतना डिस्प्लेसमेंट उसका s हुआ, एक्सेलरेशन कुछ आएगा बिकॉज पहले वेलोसिटी जीरो थी, अब वेलोसिटी v है। हम अल्फाबेट्स क्यों लेते हैं? क्योंकि हम लोगों को वैल्यू नहीं पता है, कुछ भी हो सकती है वैल्यू, उसके जगह अल्फाबेट लिख दिया ताकि आगे जाके वैल्यू पता चले तो अल्फाबेट के यहाँ पे हम लिख सकें। तो वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट, टाइम और एक्सेलरेशन चारों चीजें यहाँ पे आ गई। हम लोगों को पता है कि displacement during this time is S, तो वर्क डन क्या होगा? वर्क डन होगा force into displacement. Okay, Newton का सेकंड लॉ ऑफ मोशन क्या बोलता है? Force equal to mass into acceleration. फिर से रिपीट करा रहा हूं जो मैंने आपको ऑलरेडी करा दिया। F equal to M A एक इक्वेशन मिल गया, फिर S equal to U T plus half A T square अपना इक्वेशन है सेकंड वाला, ठीक है, इक्वेशन ऑफ मोशन जिसको बोलते थे हम, इधर Newton second equation of motion लिखा है, लेकिन जनरली हम उसको इक्वेशन ऑफ मोशन बोलते हैं या काइनेमेटिकल इक्वेशन बोलते हैं। अब यहाँ पे u तो जीरो है, अगर u जीरो है तो ये जीरो हो गया, zero plus half A T square is half A T square, तो ये आपको एक और रिलेशन मिल गया। तो देखो यहाँ पे पहला है ये, फिर दूसरा है ये, ठीक है, ये है तीसरा, एंड चौथा हम लेंगे क्या कि ये वाला। देखो यहाँ पे इन लोगों ने अलग से फर्स्ट इक्वेशन किया, ये बाद में कंसिडर करो। Using Newton's first equation of motion हमको पता है v equal to u plus A T, u zero है तो जीरो प्लस ए टी कितना होगा, ए टी, तो ये भी आपको मिल गया एक इक्वेशन। ओके, अब क्या किया इन्होंने, दोनों तरफ स्क्वायर करके बता दिया ताकि आपको इधर जाके रीअरेंज ना करना पड़े। दोनों तरफ स्क्वायर किया तो क्या हो जाएगा, v square A square T square, A square T square को आप पूरे ए टी ब्रैकेट करके स्क्वायर लिख सकते हो ना, तो आपको ये वाला रिजल्ट यहाँ पे मिल गया। तो ये उसको आपने इक्वेशन नंबर फोर दे दिया। अब देखो सब्स्टिट्यूट क्या करना है, यहाँ पे एम ए था ना फोर्स, तो फोर्स के जगह पे मैंने डाल दिया एम ए, ठीक है। देखो यहाँ पे W इक्वल टू फोर्स के जगह पे एम ए और एस था ना यहाँ पे, एस की वैल्यू क्या है, ये देखो हाफ ए टी स्क्वायर, यहाँ पे लिखा है देखो हाफ ए टी स्क्वायर, तो एस के जगह पे आ गया half A T square, half ऐसे लिख दिया, एम ऐसे लिख दिया, ए इंटू ए हो जाएगा ए स्क्वायर और साथ में टी स्क्वायर था, ए स्क्वायर टी स्क्वायर को आप लिख सकते हो तो होल ब्रैकेट ए टी और स्क्वायर। फिर यहां से आपको मिला कि v इक्वल टू ए टी होता है, तो v square equal to A T the whole square हो जाएगा, तो ये A T the whole square के जगह पे आपने v डाल दिया, देखो ये इसके जगह पे आपने डाल दिया v स्क्वायर। ओके, तो आपको मिल गया w equal to half M V square. पर इसके आगे मैंने आपको बताया था कि जो वर्क डन होता है that is nothing but kinetic energy. देखो यहाँ पे work done is nothing but kinetic energy, तो ये W के जगह पर आप लिख सकते हो काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या आ गया, W के जगह पे K E half M V square, तो के ई का वैल्यू आपको मिल गया हाफ एम वी स्क्वायर। ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, आज भी और आगे जाके भी बहुत काम आने वाला है, इसलिए ये भी लिख लो 10-15 बार ताकि याद हो जाए। Kinetic energy equal to half M V square. यहाँ पे एम क्या है, मास ऑफ द ऑब्जेक्ट, और वी है वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, a stone having a mass of 250 grams is falling from a height, how much kinetic energy does it have at the moment when its velocity is 2 meters per second. यहाँ पे एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, अलग से करके नहीं बता रहा, इसी में देख लेते हैं। ये क्या है, 250 ग्राम, ये है मास, खाली ध्यान रखना ग्राम्स में दिया है, और ये वेलोसिटी कितना दिया है, 2 मीटर्स पर सेकेंड। उसने पूछा है काइनेटिक एनर्जी कितना होगा भाई, उसकी वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकेंड है ना, तो हम बोलेंगे kinetic energy is half M V square. तो यहाँ पे एम और वी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, लेकिन एम ग्राम्स में दिया है, वो ध्यान रखना है। तो इसको केजी में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, हम लोग बोलेंगे 250 अपॉन 1000 ना, 1 के जी इज 1000 ग्राम ना, तो ये 1000 हो जाएगा, तो यहाँ पे के जी आ जाएगा। 250 अपॉन 1000 देखो यहाँ पे सॉल्व करके क्या आएगा, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, 25 और नीचे 1 के बाद दो जीरो ना, तो हम लोग 25 लिखेंगे और डेसिमल 1 2, तो आ जाएगा 0.25। तो ये हो जाएगा 0.25 के जी, ठीक है। इसलिए m के जगह पे 0.25 आया क्योंकि वो के जी में लिखा है, और v तो उसने दिया था 2, तो v के जगह पे 2, स्क्वायर के जगह पे स्क्वायर। अब देखो क्या होगा, ये 2 स्क्वायर, इसको अगर ये डायरेक्टली समझ में नहीं आया तो यहाँ देख लो, half into zero point two five into two square को लिख सकता हूँ 2 इंटू 2, करेक्ट। ये 2 के साथ ये 2 कैंसिल, 0.25 को 2 से मल्टीप्लाई करो तो आ जाएगा 0.5। क्या है ये, काइनेटिक एनर्जी, एनर्जी और वर्क डन के यूनिट सेम है, जूल्स, सब ऐसा यूनिट में लिया है ना। 0.25 इंटू 2 0.5 आता आता है ना, 0.25 इंटू 2 देख लो एक बार, टू फाइव ज़ा टेन, टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव जीरो, क्या आ गया 0.50, जिसको आप 0.5 लिख सकते हैं। तो ये आ गया आंसर, समझा पक्का? चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे यूज योर ब्रेन पावर में क्वेश्चन दिया है, the mass of a moving body is doubled. एक पर्टिकुलर मास है, ठीक है, वो ये मूव कर रहा है, तो उसकी कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी। फिर क्या किया इन्होंने, मास को डबल कर दिया। अगर पहले 2 किलो था तो डबल करके 4 कर दिया, अगर पहले 10 किलो था तो 20 किलो कर दिया, डबल किया। Will the kinetic energy increase? यार देखो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, हाफ एम वी स्क्वायर, उसमें मास भी है वेलोसिटी भी है। अगर मास में कोई चेंज आया तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज तो आएगा ही। अगर मैं मास डबल कर रहा हूं, इंक्रीज कर रहा हूं, तो काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज होगी। कितनी इंक्रीज होगी वो पूछ रहा है। तो आप ऐसे कर सकते हो, देखो ये एग्जाम में तो पूछा नहीं है लेकिन मैं सॉल्व करके बता रहा हूं आपको। लेट से पहले काइनेटिक एनर्जी थी हाफ एम वी स्क्वायर, कुछ तो मास है कुछ तो वेलोसिटी, ये ओरिजिनल काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है, इसलिए 1 नंबर दे दिया उसको। अब ये नई वाली काइनेटिक एनर्जी में क्या हुआ, वेलोसिटी और हाफ तो सेम है, लेकिन मास क्या कर दिया उसने, mass of the moving body is double. तो पहले अगर एम है तो एम का डबल क्या आएगा, एम का डबल एम स्क्वायर मत बोलना, अगर एम का डबल करना तो उसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, 2 into M will be Two M. तो नया मास क्या हो जाएगा? नया मास हो जाएगा डबल हो जाएगा टू एम, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, करेक्ट। क्या बचा? Equal to M V square, okay. अगर आप टू कैंसिल नहीं करोगे ना तो बेस्ट मैं आपको बताऊं कैसे करने का। यहाँ पे ये half into two M V square है ना, इसका एम ले लो अलग से, ये हाफ बाहर दिया था एम we square, ठीक है। ये हाफ के साथ ये एम और ये we square लिखा, और ये टू जो है ना उसको अलग से बाहर लिख दिया। लिख सकता हूं ऐसे यार, ये सब मल्टीप्लाई हो रहा है ना, एक दो तीन चार, ये चारों चीजें एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो रही है। तो अगर two into three into four को आप three into two into four लिखो या ऑर्डर चेंज करो, मल्टीप्लिकेशन में कोई फर्क नहीं पड़ता। What is half M V square? Half M V square तो ओरिजिनल काइनेटिक एनर्जी, तो ये टू ऐसे ही रहेगा, ठीक है, टू ऐसे ही रहेगा, लेकिन ये हाफ एम we square के जगह पे मैं लिख सकता हूँ काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट वाली। तो मुझे काइनेटिक एनर्जी सेकंड वाली क्या आई? जो भी काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट वाली थी उसका डबल, ठीक है। मैंने दोनों को लिंक कर दिया। पहले बोला वेलोसिटी v है, हाफ हाफ है, मास सेकंड केस में डबल हो गया। अगर मास डबल किया तो काइनेटिक एनर्जी भी डबल होगी। How many times will the kinetic energy increase? It increase by two times, ठीक है, टू टाइम्स हो जाएगी। ये नहीं समझा तो छोड़ सकते हो, ये तो ऐसे ही यूज your brain power दिया था तो मैंने बोला चलो बता देता हूं आपको। आगे बढ़ते हैं। अब है नेक्स्ट पोटेंशियल एनर्जी। मैंने आपको पहले भी बताया पोटेंशियल एनर्जी में ये वर्ड देखो, पी ओ, पोजीशन। जो भी एनर्जी अपनी पोजीशन के हिसाब से होती है उसको बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। इसके कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं। फर्स्ट वाला, an arrow is released from a stretched bow. आप बाण वगैरह खेलते होंगे ना, तो उसमें आप जब वो पीछे की रबर खींच के रखते हैं और उसको छोड़ते हैं तो वो एरो इतनी तेजी से आगे जाता है। जब वो एरो तेजी से आगे गया तो वो एरो में ताकत कहाँ से आई? एरो के अंदर इंजन नहीं है, मोटर नहीं है, ठीक है, एरो अपने जैसा ह्यूमन बीइंग जैसी बॉडी नहीं है कि वो खुद से भाग सके, तो आई कहाँ से? जो आपने स्ट्रेच किया था ना बो, बो मतलब वो पीछे बाण पकड़ते हैं ना जिसमें रबर स्ट्रिंग होती है, वो आपने स्ट्रेच किया, वो स्ट्रेच किया तब वो पोजीशन में उसके पास एनर्जी थी। तो यहाँ पे बो एंड एरो देख लो, ये बो को हमने खींचा, फिर एरो छूटता है वहां से। तो ये एरो में ताकत कहाँ से आई? एरो में ताकत आई जब आपने वो स्ट्रिंग खींची। ये पोजीशन में कोई ताकत नहीं है बो में, पोजीशन वर्ड इंपॉर्टेंट है, बट जैसे ही आप बो को खींचोगे उसमें ताकत आएगी और वो ताकत वो एरो को देगी। तो पोजीशन के हिसाब से उसमें ताकत है या फिर नहीं है। तो ये कौन से टाइप की एनर्जी हुई? पोटेंशियल एनर्जी। आया समझ में? सेकेंड है, water kept at a height flows through a pipe into the tap below.
अगर ऊपर टैंक रखा है, वो टैंक में आपने पानी रखा है और यहाँ पे टैप लगा रखा है, और जब भी टैप खोलेंगे तो पानी अंदर यहाँ से बाहर निकलेगा। क्यों निकलता है? इतना समझ लो, पानी को मूव होने के लिए ताकत चाहिए, ऐसे ही मूव नहीं हो सकता, ठीक है। अगर आपने टैंक ऐसे लगाया और नल ऐसे ऊपर लगाया और नल खोला तो पानी बाहर नहीं आएगा। या तो ये टैंक में मोटर होनी चाहिए, यहाँ पे मोटर पानी खींचेगी तो ही पानी आएगा। लेकिन टैंक अगर ऊपर है और यहाँ पे नल नीचे है तो नल खोलेंगे तो पानी आता है। क्यों आता है? Because tank में जब पानी ऊपर स्टोर करते हैं तो ऊपर उसके पास एनर्जी होती है, नीचे उसके पास एनर्जी नहीं होती। इसलिए आप जब भी देखो आपके घर में या आपके बिल्डिंग में, स्कूल में, टैंक हमेशा टेरेस के ऊपर रखते हैं और मोटर से पानी ऊपर चढ़ाते हैं। जब मोटर से उस पर पानी ऊपर चढ़ाते हैं ना, तो पानी में एनर्जी स्टोर हो जाती है और वो एनर्जी स्टोर्ड रहती है जब पानी ऊपर होता है तब। और जैसे ही हम नल खोलेंगे वो पानी वो एनर्जी यूज करके नल में से पानी नीचे बाहर आता है, ठीक है। आपको एक्सपेरिमेंट करना है तो करके देखना एक बार। अगर आप टैंक ऐसे नीचे रखेंगे और नल ऊपर लगाएंगे ऐसा, और फिर ये नल खोलेंगे तो कोई पानी नहीं आने वाला बाहर उसमें। जैसे एग्जाम्पल ले लो, आपने अगर कोल्ड ड्रिंक की बॉटल ली या फ्रूटी ली, फ्रूटी में जब आप स्ट्रॉ डालते हो ऐसे, तो स्ट्रॉ में ऐसे ही अपने आप फ्रूटी आने लगती है क्या? नहीं आती, आपको खींचना पड़ता है तो ही आती है ना। लेकिन अगर आप फ्रूटी में नीचे होल कर दो और पाइप लगा दो तो क्या हो जाएगा, ये फ्रूटी ऊपर स्टोर्ड है और ये नल नीचे है, तो ये ऊपर से नीचे आएगी तो उसमें ऊपर एनर्जी होगी। आया समझ में? तो water kept at a height flows through a pipe into the tap below because of potential energy. ये हम लोग डैम में भी यूज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ऐसे ही जनरेट होती है, ऊपर हाइट पे पानी स्टोर करते हैं और नीचे हम लोग टरबाइन लगाते हैं। फिर ये गेट खोलेंगे तो ये पानी जोर से नीचे आएगा और ये टरबाइन घूमने लगेंगे। जैसे ये घूमेंगे इससे एनर्जी जनरेट होगी। नेक्स्ट है a compressed spring is released. ये बहुत ही सिंपल एग्जांपल है। आपके पास अगर बॉल पेन है और उसमें स्प्रिंग है तो इसको स्प्रिंग को दबाओ और फिर छोड़ो तो स्प्रिंग एकदम मस्त ऐसे छूट के ऊपर उड़ेगी। क्यों उड़ती है? Because जब भी आप उसको कंप्रेस करते हो उसके अंदर एनर्जी सेव हो जाती है। कौन सी एनर्जी? पोटेंशियल। देखो स्प्रिंग सेम है, स्प्रिंग जब दबाई हुई नहीं होती तो ऐसी होती है, जैसे उसको दबाओगे तो छोटी हो जाएगी। ये पोजीशन में उसके पास एनर्जी होती है, पोजीशन, ये पोजीशन में उसके पास एनर्जी नहीं होती, इसलिए ये वाली एनर्जी को हम क्या बोलते हैं? Potential energy. ये पोजीशन में हम उसको छोड़ेंगे तो ये स्प्रिंग उड़ने लगती है ना, ऐसे एक जंप मार लेती है, ठीक है। Which words describe the state of the object in the above examples? Where did the energy required to cause the motion of the objects come from? ये पोजीशन से एनर्जी आ रही है एंड ये पोजीशन के कारण उनमें एनर्जी आई, इसलिए मोशन हुआ। If the objects were not brought in those states, states मतलब जो पोजीशन है वो, स्टेट्स मतलब महाराष्ट्र एक स्टेट है वैसे नहीं, Would they have moved? नहीं, अगर वो पोजीशन में नहीं होते, वो स्टेट में नहीं होते, तो वो मूव नहीं करते। तो यहाँ से हमको पोटेंशियल एनर्जी का डेफिनेशन मिलता है, the energy stored in an object because of its specific state और पोजीशन। जो एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक स्टेट और पोजीशन में है वो, उसके कारण उसमें जो एनर्जी स्टोर होती है उसको बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। एक एग्जाम्पल और उन्होंने एक्सपेरिमेंट कंसिडर करने बोला है। Hold a chalk at a height of 5 centimetre from the floor and release it. 5 centimetre मतलब एकदम छोटा सा, स्केल से भी 1/3, एकदम छोटे हाइट पे से चॉक आप जमीन पर छोड़ो तो चॉक नीचे गिर जाएगा। दिख रहा है चॉक में एनर्जी आ गई ऊपर से नीचे जाने की। Now stand up straight and then release the chalk. खड़े हो जाओ, आपकी हाइट से आप चॉक को ऊपर से नीचे फेंको, फिर से चॉक नीचे गई, करेक्ट, तो वापस चॉक में एनर्जी आ गई। Is there a difference in the results of the two activities? If so why? 100% difference है। बताओ क्या, जब आपने 5 सेंटीमीटर से ऊपर से नीचे छोड़ा तो चॉक टूटेगा नहीं, लेकिन जब आप खुद स्ट्रेट खड़े हो जाएँगे और आपकी हाइट से चॉक को नीचे छोड़ेंगे तो चॉक टूट जाएगा। इसका मतलब क्या है कि ज्यादा हाइट पे से जब आपने चॉक छोड़ी तो वो ज्यादा स्पीड से नीचे गई। क्यों? क्योंकि उसमें ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी थी। जब 5 सेंटीमीटर की हाइट से आपने उसको छोड़ा तो उसमें कम पोटेंशियल एनर्जी थी, तो वो नीचे कम स्पीड से गई, इसलिए वो टूटी नहीं। आया समझ में? तो पोजीशन कहाँ पे है वो भी मैटर करता है, कितना ऊपर है वो भी मैटर करता है। बो एंड एरो में भी आप जितना ज्यादा खींचोगे, एक पॉइंट के बाद बहुत ज्यादा खींचा तो टूट जाएगा, लेकिन एकदम कम खींचोगे तो एरो सामने ही जाके गिर जाएगा। थोड़ा और जोर से खींचोगे तो एरो बहुत दूर तक जा सकता है। अब आपको एक्सप्रेशन फॉर पोटेंशियल एनर्जी बनाना है। हमने एक्सप्रेशन फॉर काइनेटिक एनर्जी बनाया था ना, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या था? काइनेटिक एनर्जी था half M V square, correct. अभी पोटेंशियल एनर्जी के लिए बनाना है। पोटेंशियल एनर्जी का बहुत ही ज्यादा सिंपल है। देखो, work is equal to force into displacement, ये तो हम लोग को पहले से पता है, काइनेटिक एनर्जी में भी यूज किया है हमने। जब कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से आपने नीचे छोड़ा, ठीक है, लेट्स से आपने चौक यहाँ पे पकड़ रखा था और आपने हाइट एच से उसको नीचे छोड़ा यहाँ पे, तो ये नीचे क्यों आ रहा है? उस पर कौन सा फोर्स लग रहा है? चौक को आपने ऊपर ले जाके धक्का नहीं मारा, आपने ऊपर उसको पकड़ा और फिर छोड़ दिया, तो उस पर आपके हाथ की तो कोई ताकत नहीं लग रही अभी, उस पर ताकत लग रही है ग्रेविटी की, ठीक है, उसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो उसको नीचे खींच रहा है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है? मास इनटू एक्सेलरेशन। और मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बताया था कि जो नीचे खींचता है एक्सेलरेशन ग्रेविटी, उसको हम लोग जी बोलते हैं, तो ए के बदले हम लोग लिखते हैं जी, ठीक है। तो फोर्स क्या था? मास इंटू एक्सेलरेशन के बदले उसको लिखो mass into G, M G. तो फोर्स हो गया एम जी, एम क्या है? ऑब्जेक्ट का वेट, जी है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? आपने चौक को कितने हाइट से छोड़ा?
एच हाइट से छोड़ा। वो एच एक टाइम 5 सेंटीमीटर था तो M G into five centimetre, जो भी आप मीटर में कन्वर्ट करो तो उतनी एनर्जी होगी, वर्क डन होगा। और जब आपने आपकी हाइट से छोड़ा यहाँ पे स्टैंड अप स्ट्रेट, तो हाइट आपकी जो भी है वहां पे डालेंगे तो उससे आपको मिल जाएगा। तो ये एम जी इंटू एच आ जाएगा, एम जी एच। पर वर्क डन क्या होता है? Work done is nothing but जो उसके अंदर एनर्जी स्टोर्ड होगी, जैसे काइनेटिक एनर्जी था तो वर्क डन के जगह पे लिख दिया पोटेंशियल एनर्जी और एम जी एच उसकी वैल्यू है, इसलिए पी की वैल्यू आ गई एम जी एच। ये एक और फॉर्मूला है एक्सप्रेशन फॉर पोटेंशियल एनर्जी। काफी सिंपल है when you compare to kinetic energy derivation. Kinetic energy में देखो हम लोगों ने कितना कुछ किया था, पोटेंशियल एनर्जी में एकदम सिंपल से पता चल गया पी डॉट ई मतलब potential energy is equal to M G H. Kinetic energy देखो हम लोगों ने यहाँ पे निकाला था, आ गया समझ में दोनों अच्छे से। तो ये एक्सप्रेशन आप यूज कर सकते हो। अब इसके ऊपर भी एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दिया है यहाँ पे, यहीं पे सॉल्व करेंगे क्योंकि सिंपल है। 500 kg water is stored in the overhead tank. Overhead tank मतलब ऊपर जो टैंक होता है वो, of a 10 metre high building. Building की हाइट 10 मीटर है और इसके ऊपर एक टैंक है, टैंक के अंदर पानी है। कितना पानी है? 500 kg। आप सोच रहे होंगे अरे पानी वजन में थोड़ी ना मेजर करते हैं, लीटर में करते हैं। उसने किया होगा यार वजन, वजन करके उसने ऊपर भर के रखा है, तुम्हारा क्या जा रहा है? अगर लीटर में दिया होता तो आपको वजन निकालना पड़ता उसका, हमको वो अभी नहीं आएगा क्योंकि डेंसिटी आ जाएगी उसमें, तो इसलिए चुपचाप उसने 500 केजी दिया तो उसको बोलो थैंक यू वजन देने के लिए। 10 मीटर हाइट पे, तो मैं बोल सकता हूँ m equal to 500 K G, height h is equal to 10 metre. Calculate the amount of potential energy stored in the water. Solution मत देखो, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला है एम जी एच। आपके पास यहाँ पे एम है, आपके पास यहाँ पे एच है, जी तो नहीं है, लेकिन जी तो आपको पता है। जी की वैल्यू क्या है, हमने आगे भी क्वेश्चंस किए थे इसके ऊपर। जी की वैल्यू है 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, तो वो आपको खुद से लिखना है। नॉर्मली क्या होगा कि ऐसे यहाँ पे ब्रैकेट में दे देते हैं, ठीक है, यहाँ पे नहीं दिया इसका मतलब ये नहीं कि क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते, कर सकते हैं, हमको वैल्यू पता है। तो P का फॉर्मूला है एम जी एच, एम के जगह पे क्या आ जाएगा, ये लोग ने एम के जगह पे 500 नहीं डाला है, ऐसे लिखो ना, एम के जगह पे 500, जी के जगह पे 9.8, एच के जगह पे 10। ऐसे ऑर्डर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मल्टीप्लाई कर रहे हो, लेकिन समझ लो ये मास का इधर है, एच का इधर है, जी का इधर है, मल्टीप्लाई किया सबको तो आया 49,000, यूनिट क्या आएगा, जूल्स। ओके, इजी है ना काफी पोटेंशियल एनर्जी निकालना। 10 इंटू नाइन पॉइंट एट नाइन्टी एट आ जाएगा, 98 को 500 से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है, 98 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 490, फिर दो जीरो एक्स्ट्रा लगा देना, आएगा ना मल्टीप्लीकेशन, डन। तो ये एग्जाम्पल भी हमारा यहाँ पे होता है खत्म।
यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसमें दो लड़के हैं अजय और अतुल, और ये अतुल जो है एक बड़े टेबल पे खड़ा है, वो टेबल के ऊपर एक और टेबल है जिसके ऊपर बॉल रखा है, स्माइली बॉल होता है ना येलो कलर का, देखो वो रखा है। और पूछा है कि ये बॉल की जो एनर्जी है वो अजय के हिसाब से और अतुल के हिसाब से सेम होगी क्या? बॉल चुपचाप पड़ा है, अगर स्टेशनरी पड़ा है तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी तो होगी नहीं क्योंकि मोशन नहीं है, लेकिन उसकी पोजीशन के हिसाब से उसमें पोटेंशियल एनर्जी होगी। तो वो पूछ रहे हैं कि अजय के हिसाब से और अतुल के हिसाब से पोटेंशियल एनर्जी सेम होगी क्या? ऐसे हो सकता है कि एक एग्जांपल ले लो, अजय बोलेगा इसमें 500 जूल एनर्जी है, तो अतुल बोलेगा नहीं इसमें 700 जूल्स एनर्जी है, या बोलेगा 50 जूल्स एनर्जी है। अलग आंसर आएगा कि दोनों बोलेंगे नहीं यार ये बॉल में 10 जूल्स एनर्जी, क्या आएगा? दोनों का आंसर अलग आएगा। क्यों आएगा? बिकॉज अजय जो है वो इसकी हाइट यहां से मापेगा, जो जहां पे वो खड़ा है उधर से, देखो यहां पे खड़ा है ना, इधर से उसकी हाइट मापेगा तो आएगा H two, H one, H one पे है ना बॉल, और अतुल यहां पे खड़ा है तो अतुल बोलेगा मैं तो यहां से मापूंगा, तो यहां से मापेगा तो हाइट आएगी एच टू। दोनों जगह अगर हाइट अलग है, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, एम जी एच है ना, अगर हाइट अलग है तो with respect to Ajay energy अलग आएगी, अतुल एनर्जी अलग आएगी। बताओ ज्यादा एनर्जी कहां पे आएगी? अजय को ज्यादा एनर्जी दिखेगी बिकॉज अजय के यहां से हाइट ज्यादा है। ओके, तो ये बस यहाँ पे दिया हुआ है कि potential energy is relative. Relative मतलब हर एक के हिसाब से अलग हो सकता है, ऐसा नहीं कि सबको सेम वैल्यू आए। The heights of the ball with respect to Ajay and Atul are different, so the potential energy with respect to them will also be different. Okay, तो हमारा एक्सप्रेशन फॉर पोटेंशियल एनर्जी भी यहाँ पे खत्म होता है। क्या था expression? PE is equal to M G H. इसके पहले क्या सीखा हमने? हमने सीखा एक्सप्रेशन फॉर काइनेटिक एनर्जी। क्या था एक्सप्रेशन? एक्सप्रेशन था K E is equal to half M V square. K E का मतलब kinetic energy, half M V square था इसका एक्सप्रेशन, राइट। ये भी हमने खत्म कर दिया और हम लोगों ने एनर्जी क्या होता है वो भी डेफिनेशन अच्छे से समझ लिया। तो ये तीन चीजें हमारी हो गई। अभी हम आते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी पे। ये बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, ये आपको ऑलरेडी पता है, लेकिन आप लोगों ने ना कभी ऑब्जर्व नहीं किया, ठीक है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है? एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म। एक सिंपल एग्जांपल देखना है, वर्ड ट्रांसफॉर्मेशन। हाँ, एनर्जी मत देखो, ट्रांसफॉर्मेशन वर्ड का अगर मीनिंग देखना है तो जब आप बर्फ रखते हो बाहर तो बर्फ सॉलिड होता है, फिर सॉलिड से वो ट्रांसफॉर्म किसमें हो जाता है बाहर, लिक्विड बन जाता है, करेक्ट। ट्रांसफॉर्म होना। वैसे ही एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में होती है कन्वर्ट, तब उसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी। एग्जाम्पल देख लो, स्ट्रेच्ड पीस ऑफ रबर। आप रबर ऐसे ही पड़ी है, ये इरेजर वाली रबर की बात नहीं कर रहे हैं, जो रबर बैंड होती है ना वो है। जब रबर बैंड ऐसे ही पड़ी होती है तो अपने आप को कुछ करती है क्या? कुछ नहीं करती। लेकिन आपने ये रबर बैंड को खींचा दोनों तरफ से और फिर छोड़ा तो वो जोर से अपने कंप्रेस होके ऐसे यहाँ उड़ जाती है ना।
तो पहले उसके पास कोई एनर्जी नहीं थी, अब उसके पास एनर्जी कहाँ से आई? क्योंकि आपने जब उसको खींचा तो आपने उसको एनर्जी दी, ठीक है। तो उसकी पोजीशन, पहले रबर इतनी छोटी सी थी, खींची तो इतनी बड़ी हो गई, फिर आपने उसको छोड़ दिया तो ये पोजीशन में उसके पास पोटेंशियल एनर्जी थी। जैसे ही आपने छोड़ा वो पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट हो गई काइनेटिक एनर्जी में और वो रबर ऐसे यहाँ वहां उड़ गई। बो एंड एरो में भी मैंने आपको बताया था, लेट्स से ये बो है और इसके ऊपर आपने एरो लगाया है यहाँ पे, ठीक है। अभी ये पोजीशन में कोई एनर्जी नहीं है, लेकिन आपने क्या किया, आपने ये बो को खींचा, ठीक है, एरो अभी ऐसा है, जैसे ही आपने ये रबर जो बो में लगी हुई है उसको खींचा तो ये पोजीशन में उसके पास पोटेंशियल एनर्जी है, लेकिन जैसे ये बो को आपने छोड़ा तो ये एरो जोर से आगे जाएगा, जब आगे जाएगा तो मोशन में होगा, तो उसके पास क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी थी वो कन्वर्ट हो गई किसमें, काइनेटिक एनर्जी में, ट्रांसफॉर्म हो गई, ठीक है। पहले पोटेंशियल थी वो ट्रांसफॉर्म होके काइनेटिक बन गई, समझा। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। क्रैकर्स एक्सप्लोडेड इन दिवाली, जब क्रैकर्स ऐसे ही पड़े होते हैं तो उनमें ऐसा दिखता है क्या कोई एनर्जी है? उसके अंदर केमिकल्स होते हैं तो केमिकल एनर्जी होती है, लेकिन दिखती तो है नहीं आपको। जैसे ही आप उसमें इग्निशन लगाते हैं माचिस से या अगरबत्ती से तो क्रैकर्स एक्सप्लोड होते हैं, तो आपको फायर तो दिखती है, लाइट दिखती है, प्लस आवाज़ भी आती है। तो आपको समझ में आता है कि उसके अंदर जो केमिकल एनर्जी थी, करेक्ट, केमिकल होता है ना उसके अंदर, कभी कभी आपने सूंघा होगा, उसको स्मेल किया होगा तो बहुत ही बेकार सी स्मेल आती है उसमें से। तो जैसे ही फायर होती है तो क्या होता है, वो लाइट एनर्जी में कन्वर्ट होती है, उसमें साउंड भी आता है जोर से, करेक्ट। तो लाइट एनर्जी और साउंड एनर्जी में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे, वो एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं और आपको समझ में आएगा कि उसमें एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म जा रही है, मतलब ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ देख लो, energy can be transform from one type to another. For example, the exploding firecrackers convert the chemical energy stored in them into light, sound and heat. Heat भी होता है ना, आपको फायर क्रैकर को जल के जस्ट हुआ उसको टच नहीं करना चाहिए, लेकिन टच किया तो गर्म होता है, चटका लगता है उसमें। क्यों गर्म होता है? बिकॉज जो केमिकल एनर्जी होती है वो लाइट में, साउंड में और हीट में कन्वर्ट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे एक डायग्राम बनाया हुआ है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी का। ये दो एरो दिए हैं, इसका मतलब इलेक्ट्रिकल से एरो जा रहा है, देखो इलेक्ट्रिकल से एरो जा रहा है टुवर्ड्स मैकेनिकल, यहाँ पे इलेक्ट्रिकल से एरो जा रहा है टुवर्ड्स हीट एनर्जी। तो सारे एग्जाम्पल्स हैं, अब देख लो यहाँ पे एक एक एग्जाम्पल मैं एक्सप्लेन करता हूँ। इलेक्ट्रिकल एनर्जी, जब आप फैन का बटन ऑन करते हो तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी वायर के थ्रू फैन में जाती है और फैन घूमने लगता है। वो घूमने लगता है मतलब उसमें काइनेटिक एनर्जी आई, काइनेटिक एनर्जी मतलब मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है। काइनेटिक और पोटेंशियल को मैकेनिकल एनर्जी बोलते हैं।
तो जब आपने इलेक्ट्रिसिटी से उसका वायर स्विच ऑन किया, वहाँ से बटन स्विच ऑन किया, तो इंजन या फैन जो भी है, फैन ले लो ताकि आपके दिमाग में घर पे ही सामने एग्जाम्पल हो, फैन घूमने लग गया। तो आपने क्या किया, आपने स्विच को घुमाया क्या? आपने तो सिर्फ बटन ऑन किया। तो उससे क्या हुआ, वो बटन से करंट गया फैन के अंदर, और फैन ने क्या किया, वो करंट को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, करंट मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी, कन्वर्ट कर दिया मैकेनिकल एनर्जी, मैकेनिकल मतलब काइनेटिक इस केस में, और फैन घूमने लग गया। फैन घूम रहा है तो उसमें काइनेटिक एनर्जी होती है ना, मोशन हो रहा है। और यहाँ पे जनरेटर दिया हुआ है। जनरेटर आपने देखा है कभी, जिसमें आप डीजल वगैरह डालते हैं, या फिर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर स्टेशन जो होते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिक, वहाँ पे भी जनरेटर्स होते हैं। उसमें क्या होता है, या फिर आप बेस्ट एग्जांपल ले लो विंडमिल का। विंडमिल में क्या होता है, विंड आती है और विंड से जो पंखा होता है वो घूमने लगता है तेज़ी से, और ये जो विंड का पंखा होता है ना, ये जनरेटर को अटैच्ड होता है। जैसे आपके साइकिल में आप बड़े वाले पेडल को घुमाते हो तो पीछे छोटा सा ऐसे एक वो होता है व्हील के अंदर अटैच, जो घूमता है और फिर साइकिल आगे जाती है ना। वैसे ही आप समझ लो विंड यहाँ पे ये पंखे को घुमा रहा है और ये पंखा घूमता है और उसमें जनरेटर लगा होता है, फिर जनरेटर भी घूमने लगता है। तो जनरेटर घूमने से आपको इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है। ओके, फिर एक है इलेक्ट्रिकल एनर्जी से हीट एनर्जी। बेस्ट एग्जाम्पल है हीटर या गीजर देख लो। आप जब गीजर ऑन करते हो तो आप क्या पानी गर्म कर रहे हो खुद से? नहीं, आपने तो बटन ऑन किया तो इलेक्ट्रिक एनर्जी गई गीजर के अंदर, और वो इलेक्ट्रिक एनर्जी को गीजर ने क्या किया, गीजर ने उसको कन्वर्ट कर दिया हीट एनर्जी में, जिससे आपका पानी गर्म हो गया। इलेक्ट्रिकल एनर्जी और लाइट एनर्जी, यहाँ पे ये बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है। जब आप सोलर लैंप या कुछ देखा है आपने कभी, तो सोलर लैंप में आप क्या करते हो, एक प्लेट होती है, वो प्लेट पे लाइट गिरती है, वो लाइट गिरने से यहाँ पे एक लैंप अटैच होता है, वो लैंप ग्लो करने लगता है। कैसे ग्लो हुआ? बिकॉज ये सन से जो लाइट एनर्जी आई उसने वो लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया। ठीक है, ऐसे आई, ये प्लेट ने क्या किया, ये प्लेट ने ये लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट किया और उसके कारण ये बल्ब ऑन हो गया। आया समझ में? केमिकल एनर्जी, केमिकल एनर्जी, अब बैटरीज देखते हैं, सेल्स जो होते हैं, वो सेल जब ऐसे पड़े होते हैं तो उसमें आपको लगता है कोई एनर्जी नहीं, लेकिन उसके अंदर केमिकल एनर्जी होती है। जैसे ही आप उसको रिमोट में डालते हो या कोई टॉय में डालते हो, वो क्या करते हैं, वो टॉय वगैरह जो भी है वो केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और आपका रिमोट या टॉय काम करने लगता है। ठीक है, फिर है साउंड एनर्जी। साउंड एनर्जी भी काफ़ी सिंपल है। आप मोबाइल में जब बोलते हो, ठीक है, तो वो बोलते हो तो साउंड एनर्जी होती है ना, वो साउंड एनर्जी को वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में स्टोर कौन करता है, माइक्रोफोन स्टोर करता है। और लाउड स्पीकर का तो एग्जाम्पल मैंने पहले ही दे दिया था कि आप लाउड स्पीकर बिना इलेक्ट्रिक करंट के तो नहीं चलेगा ना, तो उसमें इलेक्ट्रिक करंट लगा हुआ होता है और आप जब गाना बजाते हो तो वो इलेक्ट्रिक करंट जो है उसको लाउड स्पीकर को किसको लाउड स्पीकर इलेक्ट्रिक करंट को किसमें कन्वर्ट करता है, साउंड एनर्जी में। तो ये सारे जो एग्जाम्पल्स है ना, यहाँ से वहाँ एनर्जी कन्वर्ट हो रही है, इसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी।
आया समझ में? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको समझ में आना चाहिए कि एनर्जी एक फॉर्म में नहीं रहती, एनर्जी फॉर्म्स अलग-अलग फॉर्म्स चेंज करते रहती है according to the need. Okay, next है law of conservation of energy. हमने law of conservation of momentum देखा था, उसमें क्या होता था, मोमेंटम जो पहले होता था फाइनल में भी वही होता था। अब law of conservation of energy का मतलब क्या है, उसका डेफिनेशन इतना अच्छा है ना कि आपको समझ में आएगा। Energy can neither be created nor destroyed. ना आप क्रिएट कर सकते हो ना डिस्ट्रॉय कर सकते हो। तो एनर्जी आती कहाँ से? आपको ऐसे लग रहा है जब आपने गाड़ी में पेट्रोल डाला तो वो पेट्रोल में जो एनर्जी थी वो एनर्जी केमिकल एनर्जी थी ना, फिर आपने इंजन चालू किया तो इंजन ने वो केमिकल एनर्जी से इंजन चालू किया और आपकी गाड़ी चलने लगी। आपकी गाड़ी चलने लगी तो क्या हुआ, वो एनर्जी वेस्ट हो गई क्या? वो एनर्जी वेस्ट नहीं हुई, गाड़ी भागी ना, गाड़ी काइनेटिक एनर्जी यूज करी ना क्योंकि वो मोशन में आ गई, तो वेस्ट नहीं हुई, पेट्रोल वेस्ट नहीं हुआ, पेट्रोल कन्वर्ट हो गया काइनेटिक एनर्जी में। पेट्रोल के अंदर वो कहाँ से आई एनर्जी? ये तो बोल रहा है एनर्जी के नाइदर बी क्रिएटेड। पेट्रोल के अंदर वो आई जब जमीन में पेट्रोल क्रिएट हुआ था ना, फॉसिल फ्यूल्स, तब आई थी। नई एनर्जी आप कोई क्रिएट नहीं कर रहे हो। जैसे एग्जाम्पल लोग बोलेंगे नहीं नहीं सर विंडमिल लगाया तो कोई एनर्जी तो थी नहीं, विंड आया तो हमने विंड को यूज करके एनर्जी बनाई। अरे बट विंड जब आया तो विंड के पास एनर्जी थी ऑलरेडी, वही एनर्जी आपने यूज करके उसको कन्वर्ट किया, आपने कोई नई एनर्जी क्रिएट नहीं करी है। जैसे सोलर सेल आपने यूज किया तो आपने सन क्या खुद क्रिएट किया है क्या? सन की लाइट तो ऐसे ही है ही, उसमें एनर्जी है ही, वो लाइट को आप यूज करके उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है। तो ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, energy can neither be created, ना बना सकते हो ना उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हो, यूज कर सकते हो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। It can be converted from one form into another. Thus the total amount of energy in the universe remains constant. वो हमेशा कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। एकदम अच्छे से समझ में आ गया। यहाँ पे एक पेंडुलम वाला एग्जाम्पल दिया है, चलो देख लेते हैं। तो यहाँ पे बोला है एक थ्रेड ले लो इधर और दो अलग-अलग थ्रेड पे एक नट बांध दो दोनों पे, ठीक है। और फिर ये नट को ऐसे ऑसिलेट करो, ऐसे इसको शेक करो, एक बार ऐसे करके छोड़ दो, तो ये ऐसे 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 हिलता रहेगा। धीरे धीरे इसकी स्पीड कम होगी, लेकिन आप देखेंगे कि धीरे धीरे ये हिलना चालू हो जाएगा। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज पेंडुलम, ये इसको पेंडुलम बोलते हैं, जो लटकती हुई चीज़ें होती है ना ऐसे, तो यहाँ पे इसकी एनर्जी जब ये शेक होगा ऐसे ऐसे ऑसिलेट होगा, ऑसिलेट मतलब यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, उसको ऑसिलेट बोलते हैं। तो उससे ये थ्रेड जो है ना ऊपर, ये भी थ्रेड है, तो ये थ्रेड में एनर्जी जाएगी और ये वेव के थ्रू थ्रेड थोड़ा थोड़ा ऐसे होगा और वो एनर्जी यहाँ पे ट्रांसफर होगी और ये थ्रेड मूव करना शुरू कर देगा। तो दिख रहा है एनर्जी ट्रांसफॉर्म हो रही है, यहाँ से यहाँ जा रही है।
आप करेंगे एक्सपेरिमेंट ये वाला तो आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो वही दिया है यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट था ये law of conservation of energy. ये भी चार पांच बार लिख लो क्योंकि ये अभी नहीं आगे जाके भी बहुत काम आने वाला है, आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि आपको अगर एनर्जी ठीक से समझना है तो ये डेफिनेशन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है फ्री फॉल। फ्री फॉल मतलब आपने कोई भी चीज़ हवा में पकड़ी है उसको छोड़ दी, जैसे चौक वाला एग्जाम्पल था, आपने चौक को ऐसे उठाया और ऊपर से छोड़ दिया तो चौक नीचे गिर जाता है, उसके ऊपर कोई फोर्स आपको दिख रहा है क्या लग रहा है, आपने जोर से फेंका नहीं है, आपने सिर्फ उसको छोड़ दिया, तो आपने जब छोड़ा तो वो ऑब्जेक्ट नीचे गिरने लगा, तो उसको बोलते हैं फ्री फॉल। ओके, अब यहाँ पे फ्री फॉल में क्या एक्सप्लेन किया है कि लेट्स से एक ऑब्जेक्ट है, उसने वो ए हाइट पे है, यहाँ तक आपने उसको ऊपर लिया है, फिर आपने उसको छोड़ दिया, तो जैसे ही उसको छोड़ा, पहले तो उसके पास कोई एनर्जी थी नहीं, तो वो नीचे कैसे भाग रहा है, वो स्पीड से जा रहा है नीचे, क्यों जा रहा है? बिकॉज यहाँ पे ये पोजीशन पर उसके पास एक पोटेंशियल एनर्जी थी, जैसे ही आपने उसको छोड़ा वो पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट हो गई काइनेटिक एनर्जी में, और काइनेटिक एनर्जी से उसको मिल गया मोशन, ठीक है, और वो मोशन से आगे जाने लगी। आया समझ में? तो हम लोगों को ये चीजें यहाँ पे बतानी है, and at different levels A B C, at different levels उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या है और उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या है वो हमको बताना है। देखने में ये बहुत डिफिकल्ट लगता है और बहुत सारे बच्चे ये छोड़ देते हैं, लेकिन मैं बोलूँगा कि ये करना चाहिए, नहीं छोड़ना चाहिए, बिकॉज एक बार ये समझ गया तो आपको एनर्जी कैसे काम करती है डिफरेंट पोजीशंस, काइनेटिक से पोटेंशियल, पोटेंशियल से काइनेटिक कैसे कन्वर्ट होता है, वो आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलो मैं एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ पे आपको। तो ये वाला फिगर मैंने यहाँ पे कॉपी करके बना लिया टेक्स्ट बुक में से। अब देखो यहाँ पे से एक ऑब्जेक्ट रिलीज किया तो वेलोसिटी से जाएगा नीचे। इन लोगों ने एक पोजीशन ली है बीच में बी, बी की हाइट कितनी है, यहाँ से उसका डिस्टेंस है एक्स। अगर ये टोटल एच था, स्टार्ट में उसने बोला है कि यहाँ तक की जो हाइट है वो एच है, ठीक है, और इतना सा टुकड़ा बी पे हम बोलते हैं कि ये एक्स है। तो अगर मुझे ये टुकड़ा फाइंड करना है तो कैसे करूंगा, ये पूरा एच है और ये इतना एक्स है, तो एच में से एक्स माइनस कर दूंगा तो मुझे ये वाला पार्ट मिलेगा ना, एच माइनस एक्स करूंगा तो मुझे ये वाला पार्ट मिलेगा। ओके, अगर ये टेन है और ये फोर है तो ये कितना होगा, टेन माइनस फोर, सिक्स होगा ना, क्योंकि टोटल हाइट तो टेन ही है, करेक्ट, समझ में आया, वैसे किया है। अब मुझे हर एक पोजीशन पे, ए पे, बी पे और सी पे उसकी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है और उसको ऐड करके देखना है कि क्या पैटर्न आ रहा है। अभी देखो ए पे सबसे पहले आपको ध्यान रखना है इसमें कि हर एक जगह ये बॉडी नीचे क्यों आ रही है, क्यों गिर रही है यहाँ पे, क्योंकि उसका एक्सेलरेशन जो है वो है acceleration due to gravity G, उसको ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे खींच रहा है। कौन सा एक्सेलरेशन से खींच रहा है, जी से। हमने जी बहुत बार यूज किया है इसके पहले भी, ठीक है। तो एट ए जब बॉडी सिर्फ हाथ में ऐसे ही पड़ी हो अपने पास, वो मूव नहीं कर रही, आपने उसको पकड़ रखा है, उसमें कोई मोशन नहीं है, अगर आपने उसको पकड़ के रखा है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी, जीरो मीटर्स पर सेकेंड।
वो क्या हाइट पे है, ये हाइट कितनी है देखो, हाइट इज एच, तो मैं बोल सकता हूं ना यहाँ पे हाइट इज एच, और यहाँ पे उस पे और कोई भी चीज है ही नहीं। तो अगर मुझे काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो काइनेटिक एनर्जी तो होती है half into mass into velocity square. इसकी वेलोसिटी कितनी है, यू लिखा है बट ऐसे मत सोचो, ये ऐसे सोचो कि वेलोसिटी दिया हुआ है, या फिर आपको चाहिए तो इस फॉर्मूले में इसको v के बदले u लिख दो, नहीं तो आपको कंफ्यूजन होगा। ठीक है, वेलोसिटी स्क्वायर, वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, तो ये कितना भी बड़ा हो जीरो का स्क्वायर तो जीरो होगा, मल्टीप्लाई करूंगा तो आंसर क्या आएगा, जीरो। फिर हमने पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन देखा था। पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या है, m इंटू जी इंटू क्या हाइट पे है वो देखो, h हाइट पे है ना, दिख रहा है, तो हम ले लेते हैं उसको h। आया समझ में? तो टोटल क्या हुआ, kinetic energy plus potential energy को ऐड करेंगे तो मिलेगा total energy TE. Total energy क्या है देखो यहाँ पे, zero plus M G H. Zero plus M G H क्या होता है, एम जी एच। तो हमको पता चल गया कि at height A total energy M G H. अब हम एट हाइट बी निकालते हैं, अलग कलर यूज कर लेते हैं उसके लिए, यहाँ पे आते हैं और बी पे निकालते हैं। क्या है एट बी? पहले ऐसे कंसिडर करो, यहां से ऑब्जेक्ट छोड़ा है, बी पे पहुंचा है, तो पहले तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, जीरो मीटर्स पर सेकेंड। अभी यहां पे जब वो बी पे तो रुका नहीं है, हमने एक सेकंड के लिए उसको बोला कि भाई देख लेते हैं यहाँ पे इसके साथ हो क्या रहा है, तो उसकी वेलोसिटी कुछ तो होगी, पॉइंट बी पे ना, तो हम लोग उसको वीबी नाम दे देते हैं। ठीक है, तो हम लोग उसकी जो वेलोसिटी है उसको नाम दे देते हैं वीबी। और जब वो ए से लेके बी तक पहुंचा तो उसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, उसने एक्स कवर किया ना, डिफरेंस एक्स है ना, बी और ए देखो सी तक पहुंचो ही मत, सी अब तक हुआ ही नहीं है, ऐसे सोचो ए से उसको छोड़ा बी पे पहुंचा तो उसने एक्स डिस्प्लेसमेंट कवर किया, तो हम लोग बोलेंगे एस जो है डिस्प्लेसमेंट का सिंबल एस है, वो एक्स है यहाँ पे। ओके, अब मुझे क्या चाहिए, मुझे काइनेटिक एनर्जी चाहिए। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला लगाऊंगा तो यहाँ पे आएगा half M V B square. ठीक है, वीबी की वैल्यू मुझे नहीं पता, तो पहले मैं ट्राई करता हूँ वीबी की वैल्यू निकालने की। अब आपको पता है काइनेमेटिकल इक्वेशन जिसका फॉर्मूला है v square equal to U square plus two A S. Third equation of motion है। वेलोसिटी क्या है, वी, वी है वी बी, देखो यहाँ पे वी बी स्क्वायर, और यू क्या है भाई, यू मतलब स्टार्ट की वेलोसिटी जीरो, जीरो से शुरू किया था ना यहाँ से उसने, तो आ गया zero square plus two into A क्या है, मैंने बताया था पूरे क्वेश्चन में ए इज जी ओनली, तो ए के जगह पे डाल दिया जी, और एस कितना है, उसने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया है, एक्स, तो उसके जगह पे आ गया एक्स।
जीरो स्क्वायर लूंगा तो जीरो आएगा, जीरो में टू जी एक्स ऐड करूंगा तो मुझे टू जी एक्स ही मिलेगा, तो टू जी एक्स यहाँ पे लिख लिया। ओके, अब मुझे बताओ काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होगा, अगर मुझे बी पे काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो मैं बोलूंगा हाफ एम और फिर वेलोसिटी स्क्वायर। बी पे वेलोसिटी क्या है, बी पे वेलोसिटी है वी बी, तो half M V B square आएगा। अब इसको आप सब्सटीट्यूट करो, हाफ एम ऐसे ही रहने दो, वी बी स्क्वायर की वैल्यू देखो यहाँ पे निकाली टू जी एक्स, तो उसके जगह पे डाल दो टू जी एक्स। क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे जब आप इसको ऐसे करोगे तो दिख रहा है कुछ कैंसिल हो रहा है, ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो एम इंटू जी एक्स क्या हो जाएगा, एम जी एक्स। तो काइनेटिक एनर्जी आपने कैलकुलेट कर ली कि यहाँ पे पॉइंट बी पे काइनेटिक एनर्जी कितनी है, पॉइंट बी पे काइनेटिक एनर्जी है M G X. Potential energy calculate करते हैं। आपको पता है पोटेंशियल एनर्जी किस पे डिपेंड करेगी, सिर्फ हाइट पे, ठीक है। अगर मैं पी कैलकुलेट करूं तो क्या आएगा, M into G into H. H क्या है, हाइट। अभी बी पे, ये पॉइंट बी पे ये कितना ऊपर है ग्राउंड से, देखो यहाँ पे वो एच माइनस एक्स ऊपर है। तो अगर मुझे बी पे उसकी पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करनी है तो मैं क्या बोलूंगा, एम जी और हाइट क्या आएगी, it is at an height of H minus X. इसका ब्रैकेट ओपन करो, एम जी इंटू एच आएगा एम जी एच, फिर बीच में माइनस, फिर एम जी इंटू एक्स आएगा एम जी एक्स। अभी पॉइंट बी पे काइनेटिक एनर्जी निकाली, पोटेंशियल एनर्जी निकाली, टोटल एनर्जी क्या आएगी, टोटल एनर्जी आप ऐसे निकाल सकते हो, T E is equal to क्या आएगा, kinetic energy plus potential energy, add करोगे ना, काइनेटिक एनर्जी कितनी है एम जी एक्स, देखो यहाँ पे, प्लस पी ई कितनी है M G H minus M G X, तो यहाँ पे plus M G H minus M G X. यहाँ पे के ई का वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी किया, ये देखो M G X M G X cut, बचा क्या, बचा सिर्फ एम जी एच। इतनी सब मगजमारी की, टोटल एनर्जी ए के ऊपर भी एम जी एच था, टोटल एनर्जी बी के ऊपर भी एम जी एच है, और अब जब हम सी करेंगे ना तब भी टोटल एनर्जी एम जी एच आने वाला है। देखो कैसे, जब मैं सी लिखूंगा, ठीक है, जैसे मैंने एट बी लिखा, जब मैं सी लिखूंगा तो इनिशियल वेलोसिटी उसकी भी जीरो मीटर पर सेकेंड होगी। क्यों? बिकॉज इनिशियल तो यही है ना, यहां से शुरू किया था, जब यहां से शुरू किया तो वेलोसिटी जीरो थी। ये सब देखो ही मत, अभी बी है ही नहीं, सीधा ए से सी पे आया हो, तो ए पे उसकी वेलोसिटी क्या थी, इनिशियल वेलोसिटी थी जीरो मीटर्स पर सेकंड, तो मैंने लिख दिया at C U equal to zero metres per second. उसने डिस्प्लेसमेंट कितना कवर किया, जब वो ये सब मत देखो, ए से डायरेक्टली नीचे आया तो वो हाइट एच जितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया ना, इनिशियल पोजीशन फाइनल पोजीशन, तो फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो एच आएगा ना, डिस्प्लेसमेंट एच है, तो एस आ जाएगा आपका एच। और वी क्या आएगा, वेलोसिटी। यहाँ पे ऐसा नहीं कि आके तुरंत तो रुक जाएगा, हो सकता है बाउंस मारे ना, तो एट दिस पॉइंट हम बोल सकते हैं लेट्स से उसकी वेलोसिटी है वीसी। और एक्सेलरेशन तो हर जगह जी है, तो लिख नहीं रहा, अगर लिखा तो भी चलेगा क्योंकि यहाँ पे मैंने लिख दिया था, बोला था ए हर जगह जी है। तो फिर से हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे। इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है, v square equal to U square plus two A S. V क्या है भाई, वी है वी सी, तो वी के जगह डाल दिया वी सी स्क्वायर, दिख रहा है यहाँ पे वी के जगह वी सी, स्क्वायर के जगह स्क्वायर, यू तो जीरो था तो उसका स्क्वायर लूंगा तो भी जीरो आएगा, टू ए के जगह पे जी, एस कितना है, डिस्प्लेसमेंट है एच, तो आ गया two G H. Okay, zero square में टू जी एच ऐड करूंगा तो मुझे टू जी एच ही मिलने वाला है, तो वी सी स्क्वायर का वैल्यू आ गया टू जी एच। अगर आपको अभी यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करनी है, पॉइंट सी पे काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड करती है कि उस पॉइंट पे उसकी वेलोसिटी कितनी है, तो काइनेटिक एनर्जी निकालूंगा तो आएगा half M V C square डालूंगा क्योंकि सी पे निकाल रहा हूँ काइनेटिक एनर्जी। हाफ और एम ऐसे ही लिखो, वी सी स्क्वायर का वैल्यू क्या है टू जी एच, देखो यहाँ पे, तो वी सी स्क्वायर के जगह पे डाल दिया टू जी एच, ये टू और टू कट जाएगा, बचेगा क्या एम जी एच। आया समझ में? अभी यही पॉइंट पे अगर मुझे पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है तो कैसे आएगी? पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है एम जी एच, राइट। लेकिन ये पॉइंट पे जब ऑब्जेक्ट है तो उसकी हाइट क्या है, उसकी हाइट यही सरफेस से मेजर करेंगे तो जीरो है ना, तो ये एच के जगह पे क्या आ जाएगा, ये एच के जगह पे आ जाएगा zero, M G into zero क्या होता है जीरो। तो kinetic energy plus potential energy add करूंगा तो टोटल एनर्जी मिलेगी, तो टोटल एनर्जी क्या होता है T E is equal to K E plus P E. K E अपना है M G H plus P E है zero, M G H plus zero कितना होता है एम जी एच, हो गया। तीनों जगह ए पे भी total energy M G H, B पे भी total energy M G H और सी पे भी total energy M G H, तीनों जगह एम जी एच आ रहा है। इसका मतलब क्या है, एनर्जी यहां से टोटल एनर्जी जो है वो कांस्टेंट रह रहा है। आप देखो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी जीरो था, पोटेंशियल एनर्जी एम जी एच था, जैसे ही वो बी पे पहुंचा, बी पे पहुंचते ही उसका काइनेटिक एनर्जी क्या हो गया एम जी एक्स, पोटेंशियल एनर्जी क्या हो गया M G H minus M G X, change हुआ, देखो जीरो नहीं रहा, एम जी एच नहीं रहा, दोनों एनर्जी चेंज हुआ लेकिन टोटल तो सेम है। सी पे गया तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो गया, काइनेटिक एनर्जी एम जी एच हो गया, दोनों को ऐड किया तो एम जी एच आ गया। दोनों एनर्जी यहां से जब कंपेयर करोगे तो चेंज हो रहा है, लेकिन ऐड करने पे टोटल हमेशा सेम आ रहा है। दिख रहा है law of conservation of energy, energy can neither be created nor destroyed, हर एक पॉइंट पे एनर्जी सेम रहेगी, सिर्फ यहां वहां कन्वर्ट होगी। यहां पे देखो पूरी पोटेंशियल एनर्जी थी ये पोस्ट पे, जीरो थी काइनेटिक, फिर ये धीरे धीरे पोटेंशियल कन्वर्ट हुई काइनेटिक में, थोड़ी हुई थोड़ी रह गई, फिर जैसे ही वो सी पे पहुंचा पूरी पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक में कन्वर्ट हो गई और पोटेंशियल एनर्जी हो गई जीरो।
तो सिर्फ कन्वर्जन हो रहा है एक से यहाँ तक, ऐसा नहीं कि पूरी एनर्जी यूज हो जा रही है कहीं पे, और टोटल इसीलिए कांस्टेंट रह रहा है। आई समझ में बात? ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। एकदम डिफिकल्ट लग रहा है तो दो तीन बार देखो, मैंने जिस तरह पूरा लिख के बताया है ये चार पांच बार लिखो ताकि आपको समझ में आए कौन सा फॉर्मूला यूज किया है। ऐसे डेरिवेशन करोगे तो फुल मार्क्स नहीं मिलेगा। डेरिवेशन के लिए टेक्स्ट बुक में जैसा दिया है वैसे ही लिखना है। तो टेक्स्ट बुक में यही चीज़ दी गई है। यहाँ देखो, पहले ऑब्जेक्ट कहाँ था, ए पे था, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, के ई निकाला half into mass into velocity square, velocity क्या है जीरो, तो के ई आ गई जीरो। पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, जब वो ए पे है तो एच की हाइट के ऊपर है, तो mass into G into height ऐसे आएगा ना, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हम करके निकाला था ना पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एम जी एच, तो एम जी एच आ गया। Zero plus M G H total energy मिलेगा एम जी एच। वैसे ही मैंने बी पे कैलकुलेट किया, सेम तरीके से मैंने सी पे कैलकुलेट किया, हर जगह मुझे total energy M G H he I from equations one two and three. ये देखो टोटल एनर्जी मैंने तीन जगह निकाली ना, वन टू एंड थ्री, क्या मिलता है, total energy of the object is the same at the three points A B and C, constant है, चेंज नहीं होती। ओके, तो ये पार्ट बहुत ही डिटेल में मैंने आपको डेरिवेशन करके बताया है, समझ में आ गया फ्री फॉल। तो सेम चीज यहाँ पे लिख दी है, every object has potential energy when it is at a height above the ground and it keeps getting converted to kinetic energy as the object falls. क्योंकि जब वो गिरता है तो उसमें मोशन आता है, वो मोशन कहाँ से आता है, मूव क्यों करता है, बिकॉज जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो कन्वर्ट होती जाती है काइनेटिक एनर्जी में। On reaching the ground the potential energy gets converted to kinetic energy, all the potential energy, पूरी पोटेंशियल एनर्जी खत्म हो जाती है। मैंने बताया ना एक्सप्लेनेशन में, लास्ट में सी पे पोटेंशियल एनर्जी क्या आया था, जीरो, पूरी कन्वर्ट हो जाती है काइनेटिक एनर्जी में। But at any point during the fall the total energy remains constant always. तो टोटल एनर्जी ए पे निकालो, बी पे निकालो, सी पे निकालो, आंसर हमेशा टोटल का एम जी एच ही आएगा। भले अंदर काइनेटिक पोटेंशियल कुछ भी बदली करके हो जाए, लेकिन टोटल जो होगा उनका हमेशा सेम होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट भी होता है खत्म। तो एनर्जी हो गया। अब आते हैं हम पावर पे। पावर आपने बहुत बार सुना होगा वर्ड, क्रिकेट में भी आप यूज करते रहे हो, धोनी कितने पावर से शॉट मारता है, है ना, बहुत पावर से बॉलिंग करता है। तो ये सब हमको ऑलरेडी हमने वर्ड सुने हुए होते हैं, लेकिन हमको पता नहीं होता कि उसका मतलब क्या है। आप पावर गाड़ियों में भी यूज करते हो बहुत ज़्यादा कि ये गाड़ी का पावर बहुत हाई है, तो एग्जैक्टली पावर होता क्या है वो हम देखेंगे। Can your father climb stairs as fast as you can? After certain age अगर आप थोड़े यंग हैं और आपके फादर आपके जितने यंग नहीं हैं, तो आप जब उनके साथ स्टेयर्स क्लाइंब करोगे तो आप ज़्यादा तेज़ी से क्लाइंब कर सकते हो। क्यों? बिकॉज आप में ज़्यादा पावर होता है, आप में ज़्यादा एनर्जी होती है वो पॉइंट पे। पावर तो मैं नहीं बोल सकता ज़्यादा होगा, बट एनर्जी ज़्यादा होती है। Will you fill the overhead water tank with the help of a bucket और एन इलेक्ट्रिक मोटर? आपके घर के ऊपर जो टैंक है या बिल्डिंग के ऊपर जो टैंक है वो आप बकेट से भरने जाओगे तो पूरा दिन निकल जाएगा, आपको मोटर से ही भरना पड़ेगा। ठीक है, या फिर अगर आपके घर में नीचे ही ड्रम वगैरह है तो आपको पाइप लगाना पड़ेगा जिससे वो भर जाए।
प्रेशर से आएगा तो बकेट से भरते भरते तो थक जाओगे। Suppose Rajshree, Yash, Ranjeet have to reach the top of a small hill. Rajshree went by car, Yash went cycling and Ranjeet went walking. If all of them choose the same path, who will reach first and who will reach last? अब इसमें ड्रामा मत ढूंढो कि अरे राजश्री की गाड़ी बिगड़ गई, यश के साइकिल का टायर पंचर हो गया, रजनीत गिर गया। सब लोग नॉर्मली चल रहे हैं, कोई थक नहीं रहा है, चढ़ रहे हैं ऊपर। अगर नॉर्मली जा रहे हैं तो हमको पता है कि गाड़ी ज़्यादा जल्दी पहुंचेगी, ये साइकिल से उसके बाद पहुंचेगा, रास्ता भी अच्छा है, ठीक है। ऐसे मत सोचो अरे गाड़ी नहीं जाती है, फालतू का ड्रामा नहीं करना है। इमेजिन करो कोई इश्यू नहीं है, तो यश साइकिल से जा रहा है तो उसके बाद पहुंचेगा राजेश के, और रंजीत चल के जा रहा है उसको सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है, because power convert होते जाता है ना, पावर कम होता है, गाड़ी में सबसे ज़्यादा, साइकिल में उससे कम, वॉकिंग में सबसे कम। In the above examples, the work done is the same in each example, but the time taken to perform the work is different. ये देखो ना, ये तीनों वही हिल के ऊपर चढ़ रहे हैं, तो वर्क डन तो सेम हो रहा है क्योंकि नीचे से ऊपर तक डिस्प्लेसमेंट तो सेम है, लेकिन अलग-अलग टाइम क्यों लग रहा है? अलग-अलग टाइम लग रहा है because यहाँ पे जो वर्क करने की रेट है वो अलग है। जो कार है वो फटाफट वर्क करती है, जो साइकिल है उससे थोड़ा स्लो करती है, और वॉकिंग में सबसे स्लोली वर्क खत्म होता है। तो ये जो वर्क करने का जो टाइम लग रहा है ना, उसको बोलते हैं पावर। तो पावर की डेफिनेशन क्या आएगी? पावर की डेफिनेशन आएगी power is the rate at which work is done. तो अगर मुझे डेफिनेशन से इसका फॉर्मूला निकालना है तो मैं क्या बोलूंगा, पावर क्या है? Power is the rate, rate मतलब टाइम, तो नीचे टी आ जाएगा, at which work is done, तो ऊपर आएगा वर्क। तो पावर का फॉर्मूला आ गया वर्क अपॉन टाइम, ठीक है, बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, power is work upon time. अभी वर्क का यूनिट क्या होता है? जूल्स, और टाइम का तो मुझे पता है सेकेंड। तो पावर का यूनिट एक्चुअली क्या है पता है? पावर का यूनिट है joule upon second. Joule upon second को ऐसे लिखते हैं ना, जूल पर सेकेंड, पर जूल पर सेकेंड लिख सकते हैं, लेकिन एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था जेम्स वॉट, उसने बहुत काम किया था पावर रिलेटेड, तो उसको बोला भाई ठीक है तू बुरा मत मान, तेरे नाम पे हम लोग जूल्स पर सेकेंड का नाम दे देते हैं। तो जूल्स पर सेकेंड को बोल दिया वॉट, ठीक है, उसके नाम के ऊपर उसको दे दिया। देखो जेम्स वॉट, उसने काफी काम किया था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में, तो उसके नाम के ऊपर ये यूनिट बना दिया जूल पर सेकेंड, जिसका नाम है वॉट. तो आप पावर हमेशा वॉट्स में देखेंगे, ठीक है। बहुत लोग इसको वैट्स भी बोलते हैं, प्रोनाउंसिएशन कैसे भी करो फर्क नहीं पड़ता उसका, बट क्योंकि नाम है ना, नाम का तो कोई भी प्रोनाउंसिएशन हो सकता है, तो वॉट्स बोल दो उसको। तो वन वॉट का वैल्यू अगर मुझे निकालना है तो क्या होगा, one joule upon one second. Industry में आपने हॉर्स पावर सुना होगा। जनरली आप कार बाइक का पावर अगर आपको इंटरेस्ट है तो आपको हमेशा पता होगा कि वो बी एच पी या एच पी में देते हैं पावर। मोटर भी होगा ना आपके घर पे, मोटर या पंप, आप किसी को पूछेंगे अरे इसका पावर क्या है, तो वो बोलेगा टू एच पी या zero point seven five H P. तो आप हमेशा पावर एच पी में मापते हो, बहुत पुराना यूनिट है। और one horse, one horse power क्या होता है, वन हॉर्स पावर होता है सेवन फोर्टी सिक्स वाट्स और या वॉट्स, ठीक है, दोनों में से कुछ भी बोल दो तो ये कन्वर्जन है उसका, डायरेक्टली दिया हुआ है कन्वर्जन, कोई मेहनत करने की जरूरत ही नहीं है।
फिर एक यूनिट होता है किलोवाट आवर। ये आपको कहाँ देखने मिलेगा पता है? ये आपको देखने मिलेगा आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल पर। उसके ऊपर जो चार्जेस होते हैं ना, आपने देखा होगा यूनिट्स कि इस महीने बहुत ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम हुए हैं, इस महीने कम हुए हैं। वो यूनिट्स क्या होता है? वो यूनिट्स होते हैं किलोवाट आवर। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बाइक या इलेक्ट्रिक कार है तो उसमें भी जो बैटरी होती है उसकी कैपेसिटी भी किलोवाट आवर में ही देते हैं। अगर आपको गाड़ियों का शौक है तो आपको पता होगा नेक्सॉन करके एक गाड़ी आती है टाटा की, वो बैटरी वाली भी आती है। तो वो बैटरी वाली गाड़ी जब होती है तो आप उसकी चेक करेंगे, अगर उसके स्पेसिफिकेशंस चेक करेंगे तो उसमें लिखा होगा कि इसकी बैटरी कितने किलोवाट आवर की है। ओके, अब किलोवाट काफ़ी सिंपल होता है। वन के जी जब बोलते हैं, वन किलोग्राम क्या होता है? वन थाउजेंड ग्राम, ठीक है। वन किलोमीटर क्या होता है? किलोमीटर मतलब वन किलो मतलब वन थाउजेंड और मीटर, तो किलो का मतलब थाउजेंड होता है। तो वन किलो वाट मतलब one thousand watts into one hour, ये आर दिख रहा है, वन किलो वाट आवर मतलब one kilo watt into one hour है ना। देखो ना, वन इंटू वन वन और kilo watt into hour kilo watt hour. तो इसको तोड़ के हम लोग स्प्लिट करके बता रहे हैं। तो वन किलो वाट को मैं बोल सकता हूँ वन थाउजेंड वॉट्स और वन आवर को बोल सकता हूँ थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स। एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और हर एक मिनट में साठ सेकेंड होते हैं। तो टोटल सेकेंड कितने हुए? Six into six thirty six और जीरो जीरो आ गए यहाँ पे, तो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेकेंड। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो thirty six into one thirty six, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे पाँच जीरो, ठीक है। तो ये वन किलो वाट आवर को ऐसे ही लिख दिया, पर वॉट सेकेंड क्या होता है? देखो यहाँ पे वॉट सेकेंड होता है जूल। देखो ना यहाँ पे वॉट क्या है, वॉट है जूल पर सेकेंड। ये सेकेंड को उधर भेज दो तो आ जाएगा watt second equal to joule. तो यहाँ पे मुझे मिला watt into second, watt into second को मैंने लिख दिया जूल, और यही चीज को ऐसे लिखा three point six into ten raise to six. देखो इसको ऐसे भी लिख सकता था थर्टी सिक्स इंटू एक दो तीन चार पाँच टेन रेस टू फाइव, और थर्टी सिक्स को लिख दिया three point six into ten कर सकता हूँ ना, three point six into ten thirty six आता है, और ये टेन रेस टू फाइव तो बाजू में ही, फिर ten into ten raise to five क्या हो जाएगा, ten into ten raise to five हो जाएगा टेन रेस टू सिक्स। तो ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है three point six into ten raise to six, one kilo watt hour equal to three point six into ten raise to six joules. ये भी आपको याद रखना है क्योंकि ये यूज होता है कोई कोई क्वेश्चंस में। तो ये one horse power equal to seven forty six watts and one kilo watt hour equal to three point six into ten raise to six joules. जो इलेक्ट्रिसिटी आप घर पे यूज करते हो वो हमेशा किलो वाट आवर में ही बिल होता है आपको। उधर ऐसा लिखा होता है कि ये महीने आपने 200 यूनिट कंज्यूम किए, 200 यूनिट मतलब कितना, 200 किलो वाट आवर। तो किलो वाट आवर का मतलब यूनिट होता है, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी बिल के लिए वो यूनिट होता है। तो अगर आपको उसके ऊपर क्वेश्चंस आए तो आप इसमें से निकाल सकते हो। डन, आ गया समझ में? आपको ऐसा लग रहा है कि आपने वॉट्स वगैरह कभी देखा ही नहीं है। अब अगर आप चार्जर वगैरह कोई निकालो, वो चार्जर के ऊपर नीचे कुछ नंबर्स लिखे होंगे कि कितना एम्पियर लेता है, कितना वॉट्स है। तो जो मोबाइल चार्जर है वो तो बहुत कम पावर यूज करता है, तो उसमें फाइव वॉट्स या टेन वॉट्स या ट्वेंटी वॉट्स ऐसा लिखा होगा। देखो ट्वेंटी डब्ल्यू या फाइव डब्ल्यू, वो डब्ल्यू जो है ना वो डब्ल्यू वॉट है।
ओके, तो आप ऐसा मत सोचो कि आपके लाइफ में यूज़ नहीं होता, आप पूरे टाइम उसके चार्जर के बिना आपकी लाइफ चलेगी क्या? इमेजिन भी कर सकते हो। मोबाइल के बिना तो चलता नहीं है और मोबाइल चार्जर के बिना नहीं चलता, ठीक है। तो वो आप यूज़ कर रहे हो, बस आपको पता चल रहा है कि अभी उसका मतलब क्या है। तो ये हो गया हमारा पावर का। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है ये, इसका जो डेफिनेशन यूज़ करके हम लोग ने इसका फॉर्मूला निकाला है। क्या है formula? Power equal to work upon time. और ये कुछ यूनिट्स दिए हुए हैं, वो यूनिट्स भी हमको याद कर लेना है। नेक्स्ट आते हैं, इस पे दो क्वेश्चन है, सॉल्व प्रॉब्लम्स हैं। ये सॉल्व प्रॉब्लम्स मैं इसके साथ ही कराऊं क्या? इसमें पीछे जो क्वेश्चंस दिए हैं उसी के साथ कराता हूँ, क्योंकि आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है। तो मैं सोचता हूँ कि आप वो थियोरी सारी समझ लो, फॉर्मूले एक बार याद कर लो, फिर ये काफ़ी ईजी एग्जाम्पल्स है, ठीक है। ये ईजी वाले एग्जाम्पल्स भी हम कर लेंगे एंड इसमें पीछे जो सॉल्व करने बोला है ना, सॉल्व द फॉलोइंग एग्जाम्पल्स, वो भी एकदम डिटेल में समझ लेंगे। ओके, तो आज का Lecture 2 यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज Lecture 2 में मैंने आपको इसकी पूरी थ्योरी ख़त्म करा दी। जो ये चैप्टर है Work and Energy, उसका सब थ्योरी खत्म हो गया है, सिर्फ ये दो सॉल्व एग्जाम्पल्स बचे हैं और ये एक्सरसाइजेस बचे हैं। तो ये दो सॉल्व एग्जाम्पल्स और ये सॉल्व द फॉलोइंग एग्जाम्पल्स, ये तो मैं आपको फटाफट से करा दूंगा। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ जाए। मेरे लेक्चर्स बाकी सारे लेक्चर्स से काफ़ी लंबे होते हैं क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में एग्जाम्पल्स देकर हर एक पॉइंट टेक्स्ट बुक का एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपको कहीं पे भी डाउट ना आए। अगर मुझे एग्जाम रिलेटेड या एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाना हो तो सिर्फ ये क्वेश्चंस के आंसर करा दूंगा, ऊपर ऊपर से आपको कॉन्सेप्ट बता दूंगा, आपको आ भी जाएगा, मार्क्स भी आ जाएंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट कैसा होगा, ठेंगा कुछ नहीं आएगा आपको। कंसेप्चुअली आपको अगर नॉलेज क्लियर करनी है तो आपको डिटेल में ही जाना पड़ेगा और Science में डिटेल में नहीं जाएंगे तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। ओके, तो मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में जाता हूँ, इतना डिटेल में समझना है तो लेक्चर थोड़े लंबे होंगे, फोकस रखो, कॉन्सेंट्रेशन रखो, मैं इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करता हूँ अच्छे एग्जाम्पल्स देके, आप ध्यान दो, आपको 100% समझ में आ जाएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो कर लो सब्सक्राइब। इतना डिटेल में समझना है तो और कहीं पे भी आपको नहीं मिलने वाला। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। आपके हर एक कमेंट का मैं जवाब नहीं दे पाता, लेकिन मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है पढ़ के, क्योंकि मुझे पता चलता है कि मैं जो सिखा रहा हूँ वो किसी को समझ में आ रहा है। ठीक है, सिर्फ इतना भी लिख दिया समझ में आ गया तो मैं देखकर खुश हो जाता हूँ कि अच्छा चलो मैं मेहनत कर रहा हूँ, वेस्ट नहीं हो रही मेरी मेहनत, और मुझे और मोटिवेशन आता है और ज़्यादा वीडियोज़ बनाने के लिए। Thank you so much for watching this video.